Hi guys, my name is Nitish and you welcome to my YouTube channel. So ये एक बहुत ही स्पेशल वीडियो है बिकॉज यहाँ पर मैं एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम सॉल्व करने वाला हूँ। प्रॉब्लम क्या है मैं आपको एक बार समझाता हूँ। सो, अगर आप मेरे चैनल पे जाओगे और वहाँ पर अगर आप प्लेलिस्ट वाले सेक्शन में जाओगे तो आपको दिखाई देगा कि मेरे चैनल पे मैंने कुछ बीस इक्कीस प्रोजेक्ट्स बना रखे हैं और ये प्रोजेक्ट्स पे बहुत सारे व्यूज़ आते हैं और दिस इज़ समथिंग जो मेरे चैनल के टॉप वीडियोस में से एक है। The only problem with this playlist is कि इस प्लेलिस्ट में जो मैक्सिमम प्रोजेक्ट्स मैंने बनाए हैं उनको डिप्लॉय करने के लिए मैंने एक सर्विस यूज की थी पास्ट में और उस सर्विस का नाम है हेरोकू। अब हेरोकू एज अ सर्विस उस टाइम पर एक फ्री टीयर का ऑप्शन देती थी, विच मीन्स कि आपके जैसे लोग और मेरे जैसे लोग जो प्रॉपर कंपनी सेटअप में प्रोजेक्ट्स नहीं बना रहे हैं बल्कि हॉबी लेवल पे या अपना पोर्टफोलियो बिल्ड करने के लिए प्रोजेक्ट बना रहे हैं, वो बहुत आसानी से इस प्लेटफॉर्म को यूज करके अपने प्रोजेक्ट को डिप्लॉय कर सकते थे। बट आई गेस धीरे धीरे इनके पैसे खत्म हो गए और इवेंचुअली हेरोकू डिसाइडेड कि वो अपना फ्री टीयर वाला प्लान हटा देंगे, विच मेंट कि अगर आपको हेरोकू पे कुछ भी डिप्लॉय करना है, सिंपल से सिंपल प्रोजेक्ट भी, तो आपको उसके पैसे देने पड़ेंगे। अब I know आप लोगों में से बहुत लोग स्टूडेंट्स हो और सिर्फ डिप्लॉयमेंट के लिए आप कहीं पे पैसे नहीं लगा सकते और ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम बन गई। और उसके बाद से क्या हुआ कि लोग इन वीडियोस को देखते थे और मुझे मेल करते थे कि सर सब कुछ ठीक है, प्रोजेक्ट हमारे लैपटॉप पे चल रहा है, अब बस डिप्लॉयमेंट करने जा रहे हैं तो हेरोकू पैसे मांग रहा है, बताओ क्या करें। तो ये जो वीडियो है वो इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करता है। मैंने एक ऑल्टरनेटिव प्लेटफॉर्म ढूंढा है, आई एम प्रिटी श्योर और भी ऐसे प्लेटफॉर्म्स होंगे, बट मुझे एक प्लेटफॉर्म मिला है जिसका नाम है रेंडर। और रेंडर की खास बात क्या है कि वो बिल्कुल हेरोकू की तरह एक फ्री टीयर ऑप्शन आपको देता है जहां पर आप अपने hobby projects, portfolio projects deploy कर सकते हो। आप बड़े और सीरियस प्रोजेक्ट्स भी यहाँ पे डिप्लॉय कर, डिप्लॉय कर सकते हो, बट ऑब्वियसली वो उतना अच्छा परफॉर्मेंस आपको नहीं देंगे, आपको फिर इनसे पेड ऑप्शंस लेने पड़ेंगे। बट अगेन अगर आप पेड ऑप्शंस ले रहे हो तो it would make more sense अगर आप ए डब्ल्यू एस या जी सी पी के ऊपर अपना वो काम करो। But if you are a starter, if you are a beginner जो अभी जस्ट Machine Learning सीख रहा है और उसको एक क्विक सोल्यूशन चाहिए अपने प्रोजेक्ट्स को डिप्लॉय करने के लिए, Render is a very good solution. ठीक है, इनफैक्ट मेरे एक्सपीरियंस में it is easier to deploy machine learning application on Render in comparison to Heroku. Heroku में फिर भी थोड़ी ज्यादा मेहनत करनी पड़ती थी, रेंडर ने उसको और सिंप्लीफाई कर दिया। तो इस वीडियो में what I am going to do is कि मैं एक छोटा सा Machine Learning एप्लीकेशन आपकी आंखों के सामने रेंडर पे डिप्लॉय करके दिखाऊंगा और एक बार आप ये वीडियो देख लोगे उसके बाद आप अपने किसी भी प्रोजेक्ट को फ्री में डिप्लॉय कर पाओगे रेंडर के ऊपर। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं।
मैंने एक स्टेप बाय स्टेप गाइड जैसा बना रखा है जिसमें टोटल मिला के पाँच स्टेप्स हैं और हम इन पाँच स्टेप्स को फॉलो करेंगे अपने Machine Learning मॉडल को डिप्लॉय करने के लिए, ठीक है। तो सबसे पहली चीज क्या है कि आपको एक ट्रेंड Machine Learning मॉडल चाहिए, ठीक है, ऑब्वियसली उसी को आप डिप्लॉय करते हो। तो मैं आपको पहले पूरा वर्कफ्लो समझा देता हूँ। मैं क्या कर रहा हूँ, मैं एक, एक नॉर्मल सा सैंपल प्रॉब्लम, एक टॉय प्रॉब्लम उठा रहा हूँ। मेरा जो टॉय प्रॉब्लम है वो ये है कि मुझे स्टूडेंट्स के कुछ फीचर्स को स्टडी करके ये बताना है कि उनका Placement होगा या नहीं। तो ये मैंने एक टॉय डेटा सेट क्रिएट कर रखा है, आ, आप भी देख सकते हो। इसमें फाइव फीचर्स आर देयर कि आईक्यू कितना है बच्चे का, सीजीपीए कितना है, टेंथ में मार्क्स कितने हैं, ट्वेल्थ में मार्क्स कितने हैं, उनका कम्युनिकेशन स्किल कितना है आउट ऑफ टेन, और फिर आउटपुट में मैंने बता रखा है कि उस बच्चे का Placement होगा या नहीं। अब ध्यान देने वाली बात यह है कि ये एक टॉय डेटा सेट है, इसमें सिर्फ हंड्रेड रोज हैं। तो ऑब्वियसली यहाँ पे जो भी मॉडल बिल्डिंग हम कर रहे हैं वो बहुत सीरियस लेवल पे हम नहीं कर रहे हैं, ठीक है। But you can still see the flow, आप अपने प्रोजेक्ट में ये सेम फ्लो यूज करोगे। सो, हमने सबसे पहले क्या किया, हमने लाइब्रेरीज इंपोर्ट की हैं। मैं इस प्रोजेक्ट में रैंडम फॉरेस्ट यूज करने वाला हूँ, तो दैट इज वाई मैंने रैंडम फॉरेस्ट क्लासीफायर को इंपोर्ट किया है। अगली लाइन में मैंने एक इंपॉर्टेंट चीज़ की है, मैंने जितनी भी लाइब्रेरीज मैं यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ मैं उन सब का वर्जन नंबर निकाल रहा हूँ। क्यों निकाल रहा हूँ? बिकॉज फ्यूचर में मैं चाहूँगा कि रेंडर पे जब मैं इन लाइब्रेरीज को डिप्लॉय करूँ तो मैं एग्जैक्टली यही वर्जन्स को डिप्लॉय करूँ, नहीं तो वर्जन मिसमैच हो सकता है। ऐसा हो सकता है कि ट्रेनिंग के टाइम पे मैं साइकिट लर्न का कोई डिफरेंट वर्जन यूज़ कर रहा हूँ और रेंडर पे मैंने कोई और वर्जन डिप्लॉय कर रखा है, और वो वर्जन मिसमैच की वजह से एप्लीकेशन मेरे लैपटॉप पे तो चल रहा है बट रेंडर पे नहीं चल रहा, ठीक है। तो that is why make sure कि आप जो भी एप्लीकेशंस लाइब्रेरीज यूज करो आप उनका वर्जन भी नोट डाउन करके कहीं रख लो। मैंने यहाँ पे रखा है, ठीक है। अगली चीज़ है, मैंने डेटा इंपोर्ट किया है। You can see this is the data जिसकी मैं बात कर रहा था, ये रहे टॉप फाइव रोज। उसके बाद आगे का स्टेप्स बहुत ही सिंपल है, ये सब आपको पता है। आप एक्स और वाई अलग कर रहे हो, ट्रेन टेस्ट स्प्लिट कर रहे हो। उसके बाद मैं हाइपर पैरामीटर ट्यूनिंग कर रहा हूँ, आप भी करोगे। सो मैंने यहाँ पर रैंडम फॉरेस्ट को पकड़ करके उसके जितने भी पैरामीटर्स होते हैं उनके अलग अलग वैल्यूज ट्राई आउट किए, जैसे कि एन एस्टिमेटर की अलग अलग वैल्यूज 100, 200, 300, मैक्स डेप्थ की अलग अलग वैल्यूज, मिन सैम्पल स्प्लिट, स्प्लिट और मिन सैम्पल्स लीफ, ये चारों के मैंने अलग अलग वैल्यूज ट्राई आउट किए। उसके बाद इस स्टेप में हम क्या कर रहे हैं, हम हाइपर पैरामीटर ट्यूनिंग अप्लाई कर रहे हैं यूजिंग ग्रिड सर्च सीवी, ठीक है। और हम फिगर आउट कर रहे हैं कि कौन से पैरामीटर्स बेस्ट पैरामीटर्स हैं और कौन सा एस्टिमेटर हमारा बेस्ट एस्टिमेटर है। तो टोटल हमने Out of 108 candidates, total 108 अलग मॉडल्स हम ट्रेन कर रहे हैं, और सिंस हम क्रॉस वैलिडेशन लगा रहे हैं, पाँच पाँच बार ट्रेन कर रहे हैं, तो टोटल हम 540 बार मॉडल ट्रेनिंग कर रहे हैं। और ये पता करने के बाद कि कौन सा बेस्ट मॉडल है हमारा, मैंने क्या किया, उस बेस्ट मॉडल को उठाया और उसका क्लासिफिकेशन रिपोर्ट जनरेट किया। And you can see as expected the report is giving very very bad results. हमारा जो एक्यूरेसी है वो 40 के आसपास है, which is like bad, like really bad. 50% मतलब गेस होता है, हम उससे भी नीचे ऑपरेट कर रहे हैं 40 पे। बट अगेन जैसा मैंने बोला इस वीडियो में ये मेरा मेन कंसर्न नहीं था कि हमारा मॉडल दुनिया का बेस्ट मॉडल हो, हमारा बस कंसर्न ये है कि हमारे पास एक वर्किंग मॉडल होना चाहिए जो प्रिडिक्शंस करके दे, ठीक है। और यही मैंने किया है लास्ट स्टेप में। मैंने लास्ट स्टेप में हमारा जो मॉडल है उसको पिकल डंप कर दिया है, सीरियलाइज कर दिया है, और वो मॉडल आपको यहाँ पे दिखाई देगा इस जगह पे, ठीक है, मॉडल डॉट पी के एल। और इसको आप यहाँ से क्या कर सकते हो, डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। मैंने डाउनलोड कर रखा है और मेरे डेस्कटॉप पे आपको दिखाई देगा, ये है वो मॉडल डॉट पी के एल फाइल। तो विद दिस हमने Step 1 कंप्लीट कर लिया, हमने अपना मॉडल ट्रेन किया और हमारे पास हमारा मॉडल का पी के एल फाइल है, ठीक है, जिसको हम आगे यूज करेंगे। अब यहाँ से मेन काम शुरू होता है। अब आपको क्या करना पड़ेगा, अपने मॉडल को सर्व करने के लिए आपको एक वेबसाइट बनानी पड़ेगी, राइट। आप वेबसाइट कई तरीकों से बना सकते हो। मैंने आपको अपने चैनल पे बहुत बार बता रखा है कि आप फ्लास्क बोल के एक लाइब्रेरी है उसको यूज करके ये पूरा काम कर सकते हो। तो हम वही करने वाले हैं। सबसे पहले आप क्या करोगे, आप, अ, कमांड प्रॉम्प्ट पे जाओगे। हम Step 2 पे मूव कर रहे हैं बाय द वे, तो हम कमांड प्रॉम्प्ट पे जा रहे हैं। कमांड प्रॉम्प्ट पे आप सबसे पहले एक नया प्रोजेक्ट रेपोजिटरी या फोल्डर बनाओगे। सो मैं सीडी कर जा रहा हूँ डेस्कटॉप पे, और डेस्कटॉप के अंदर I will create a folder by the name of render demo, और अब मैं रेंडर डेमो के अंदर घुस जाता हूँ यूजिंग सीडी, और यहाँ से मैं ओपन करता हूँ V S code. So nothing special, इस स्टेप में क्या हुआ है कि हमारे डेस्कटॉप पे एक फोल्डर बन गया है रेंडर डेमो, और उस लोकेशन से मैंने क्या किया है, वी एस कोड ओपन किया है, ठीक है। अब अगला स्टेप क्या है, अगला स्टेप है कि मुझे इस नए फोल्डर में सबसे पहले एक वर्चुअल इन्वायरमेंट क्रिएट करना है। वर्चुअल इन्वायरमेंट क्या होता है, आई रियली होप आपको पता है। आप एक अलग स्पेस बनाते हो अपने प्रोजेक्ट के लिए जहां पर आप सारी लाइब्रेरीज इंस्टॉल करते हो और वो लाइब्रेरीज बाहर से काइंड ऑफ प्रोटेक्टेड रहती हैं, ठीक है। तो it is this safe place जहाँ पे आपका प्रोजेक्ट रन करेगा। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, टर्मिनल पे जाते हैं और सबसे पहले एक वर्चुअल एनवायरनमेंट क्रिएट करते हैं। वर्चुअल एनवायरनमेंट क्रिएट करने के लिए हमारा जो कमांड है वो है ये। मैं अपने वर्चुअल एनवायरनमेंट को नाम देता हूँ माई एनवायरनमेंट। जैसे ही आप इस कमांड को रन करोगे आप नोटिस करोगे कि आपके प्रोजेक्ट फोल्डर के अंदर एक नया फोल्डर बन जाएगा, ठीक उसी नाम से जिस नाम से आपने वर्चुअल एनवायरनमेंट क्रिएट किया है। ठीक है, तो मेरे केस में the folder name is my E N V. ठीक है, अब हमें क्या करना है, हमें इस, अ, वर्चुअल एनवायरनमेंट को स्टार्ट करना है या एक्टिवेट करना है। सो आई जस्ट वेट, ये कमांड पूरी तरीके से एग्जीक्यूट नहीं हुआ है अभी, हो गया। अब हम क्या करेंगे, इसको एक्टिवेट करेंगे। सो हम लिखेंगे माई ई एन वी के अंदर स्क्रिप्ट्स है और स्क्रिप्ट्स के अंदर हम एक्टिवेट को चला देंगे। एंड you can see यहाँ पर माई ई एन वी आ रहा है, which means हमारा जो वर्चुअल एनवायरनमेंट है वो ट्रिगर हो चुका है, एक्टिवेट हो चुका है। अब हम सारा काम इसके अंदर करेंगे। So the first thing that you will do is कि आप, अ, सबसे पहले तो we will create a new file, और ये फाइल है हमारी git ignore file. Git ignore file क्या होती है आपको पता होगा शायद। जब हम इस पूरे प्रोजेक्ट को पुश करेंगे गिटहब पे, तो जो फाइल्स को हम गिटहब पे नहीं भेजना चाहते उनका नाम हम यहाँ पे लिख देंगे। तो हमारे केस में हम माई इन्वायरमेंट फोल्डर जो बना है उसको हम गिटहब पे नहीं भेजना चाहते, तो उसको हम यहाँ पे लिख देंगे। आ, उसके बाद हमें क्या करना है, हमारा जो Machine Learning मॉडल है उसको हमें यहाँ पे पेस्ट करना है। So basically what we have to do is कि ये जो मैंने model dot P K L file download की थी इसको मुझे अपने इस प्रोजेक्ट फोल्डर में लेकर के आना है। हो गया, you can see यहाँ पे model dot P K L आ चुका है। ठीक है, अगली चीज़ क्या है कि मुझे यहाँ पर अपना फ्लास्क का कोड लिखना है। So the thing that I will do is कि मैं यहाँ पे सबसे पहले एक फाइल बनाऊंगा। Let's call that file app dot P Y. App dot P Y, P Y में क्या कंटेंट जाएगा वो पहले से मैंने लिख रखा है। I don't want to code the exact thing because it will take time. So ये मेरा कोड है और बहुत सिंपल सा कोड है, आप तुरंत देख के समझ जाओगे अगर आपने कभी भी पहले फ्लास्क पे काम किया है। सो हो क्या रहा है कि हम अपने मॉडल को लोड कर रहे हैं, मॉडल डॉट पी के एल। उसके बाद जैसे ही कोई हमारी वेबसाइट के यू आर एल पे हिट करेगा उसको सबसे पहले हम एक पेज दिखाएंगे और उस पेज का नाम है index dot H T M L. ठीक है, अब ये पर्टिकुलर पेज या फाइल हमें क्रिएट करनी पड़ेगी, तो हमें सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, एक फोल्डर बनाना पड़ेगा टेम्पलेट्स बोल के, और टेम्पलेट्स के अंदर हमें एक फाइल बनानी पड़ेगी इंडेक्स डॉट एच टी एम एल। ठीक है, टेम्पलेट्स फोल्डर बनाना ज़रूरी है, अगर आप वो नहीं बनाओगे तो आपका एरर आएगा। ये सारी चीज़ हमने हमारे फ्लास्क वाले कोर्स में डिस्क्राइब कर रखा है। अगर आप हमारी वेबसाइट पे जाओगे learn with dot CampusX dot in, वहाँ पे आपको हमारा एक फ्लास्क का डेडिकेटेड कोर्स मिलेगा, आप वो जा करके देख सकते हो अगर आपको फ्लास्क नहीं आता। तो ये मेरा एच टी एम एल फाइल है जहाँ पर कुछ खास नहीं है, मैंने एक, अ, फॉर्म बना रखा है जहाँ पे मैं यूज़र से पूछूँगा कि बताओ नए स्टूडेंट का आईक्यू कितना है, उसका ट्वेल्थ का मार्क्स कितना है, टेंथ का मार्क्स कितना है, और एक बटन होगा जिसको सबमिट करते ही हमारा मॉडल बता देगा कि उस स्टूडेंट का Placement होगा या नहीं होगा। ठीक है, तो सिंपल ये फाइल हमने बना ली और यहाँ पर हमने एक और राउट ऐड किया है प्रिडिक्ट बोल के, जिसका काम है कि वो फॉर्म में जैसे ही यूज़र डेटा डालेगा वो डेटा को खींच के लाएगा और मॉडल को दे देगा, मॉडल प्रिडिक्शन करेगा और वही प्रिडिक्शन हम वापस भेज देंगे <clears throat> index dot H T M L पे। तो वेरी सिंपल सेटअप, ठीक है, एंड दैट्स इट। इतना ही कोड आपको लिखना है। ये दोनों फाइल्स मैं आपके साथ शेयर कर दूँगा अगर आप एग्जैक्टली ये सेम प्रोजेक्ट ट्राई आउट करना चाहते हो, बट या this is the exact setup that you need. अब हमारे पास कोड आ चुका है, अब बस हमें क्या करना पड़ेगा, एक दो छोटी मोटी चीज़ें करनी है, जैसे कि हमें लाइब्रेरीज इंस्टॉल करनी है। ठीक है, सो एक बार देख लेते हैं यहाँ पे कौन कौन सी लाइब्रेरीज हमें चाहिए। फ्लास्क चाहिए है, नमपाई, पैंडाज भी मान ही लेते हैं अगर ज़रूरत हो इंटरनली, और साइकिट लर्न, और एक और हमें लाइब्रेरी चाहिए जी यूनिकॉर्न, जो सर्वर हमारा रन करेगा रेंडर के ऊपर। तो हम लिखते हैं pip install, we need to install Flask. उसके बाद आगे क्या इंस्टॉल करना है उसके लिए मैं यहाँ जा रहा हूँ। मुझे सबसे पहले चाहिए है numpy equal to equal to कौन सा वर्जन, 1.25.2। उसके बाद मुझे चाहिए है पैंडास, कौन सा, 2.0.3। उसके बाद मुझे चाहिए है साइकिट लर्न। प्लीज़ आप एक गलती मत करना, मैंने की थी, साइकिट लर्न लिखना, एस के लर्न मत लिखना। Scikit learn is the new name, 1.2.2। और इसके अलावा मुझे चाहिए है जी यूनिकॉर्न, जी यूनिकॉर्न, ठीक है। Flask, NumPy, pandas, scikit learn, gunicorn, enter मारते हैं। ये सारी लाइब्रेरीज हम इंस्टॉल कर रहे हैं हमारे इस वर्चुअल एनवायरनमेंट के अंदर, ठीक है। ये ग्लोबल सेटिंग में इंस्टॉल नहीं हो रही है, सिर्फ इस वर्चुअल एनवायरनमेंट के अंदर हो रही है हमारे प्रोजेक्ट के लिए। मीनवाइल जब तक ये इंस्टॉल हो रहा है, what I will do is I will quickly check हमारा अगला स्टेप क्या होने वाला है। हमारा अगला स्टेप होने वाला है कि हमें इस जगह पे एक requirements dot T X T file generate करनी है। Requirements dot T X T file इसलिए ज़रूरी है जनरेट करना बिकॉज वही फाइल देख करके रेंडर को समझ में आएगा कि सर्वर पे कौन-कौन सी लाइब्रेरीज उसको इंस्टॉल करनी पड़ेगी इस प्रोजेक्ट को चलाने के लिए। तो आई जस्ट वेट, एक बार ये सारा इंस्टॉलेशन हो जाने दो, फिर मैं जनरेट करूँगा। आ, requirements dot T X T file. Meanwhile या ठीक है, चीज़ें ठीक चल रही हैं। एंड यू कैन सी हमने सारी की सारी लाइब्रेरीज इंस्टॉल कर ली। अब हम क्या करेंगे, हमारी जो requirements dot T X T file है वो जनरेट करेंगे। सो उसका कमांड होता है pip freeze requirements requirements dot T X T. I'll just quickly check मैंने रिक्वायरमेंट्स का स्पेलिंग सही लिखा है। Okay, and done. You can see this is our requirements dot T X T file और ये है उन सारी लाइब्रेरीज का नाम जो हमें इंस्टॉल करवाना होगा रेंडर के ऊपर along with the version name. ये वर्जन नेम बहुत इंपॉर्टेंट है बिकॉज इससे क्या होगा कि जो वर्जन्स हमने यहाँ पे चलाए हैं वही सेम वर्जन्स वहाँ पे भी चलेंगे। ठीक है, तो मेरा project is all ready, uh, to be deployed, but deploy करने के पहले एक बार मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि ये कैसा दिखता है हमारे लैपटॉप पे, सो दैट आप समझ पाओ कि आपको कैसा दिखाई देगा रेंडर पे। तो since this is a Flask application, इसको चलाना बहुत आसान है। आपको बस लिखना है python app dot P Y. जैसे आप इस कमांड को रन करोगे, अगर सब कुछ अभी तक सही से हुआ होगा तो आपको एक यू आर एल मिलेगा आपके ही मशीन का, और उस यू आर एल पे एक फ्लास्क सर्वर चल रहा होगा जहाँ पे आपको आपकी वेबसाइट दिखाई देनी चाहिए। So you can see this is the URL. I'll copy and I'll paste it here. In fact, I'll paste it here. You can see this is the application that we have built. Simple सा यूजर इंटरफेस है। यहाँ पे आप अपने यूजर का या स्टूडेंट का, आ, ये डेटा एंटर करोगे और प्रेडिक्ट बटन पे क्लिक करोगे, आपको आंसर मिल जाएगा। तो फिलहाल मैं लिख रहा हूँ कि बंदे का आई क्यू 100 है, सी जी पी ए 9 है, टेंथ में 90% है, ट्वेल्थ में भी 90% है, कम्युनिकेशन स्किल भी 9 है, और प्रेडिक्ट किया हमने and it says not placed. So, uh, या जो भी है, यही है हमारा मॉडल। मैंने आपको बोला था खराब परफॉर्म करेगा, 40% के आसपास एक्यूरेसी है, तो गलतियां कर रहा है। एक बहुत अच्छे स्टूडेंट को बोल रहा है कि भाई तुम्हारा Placement नहीं होगा, बट गेस व्हाट, मॉडल काम कर रहा है, अच्छे से काम नहीं कर रहा है। ठीक है, तो जो भी है, दिस इज आवर, uh, एप्लीकेशन, इसी को हमें डिप्लॉय करना है। कहाँ पर? रेंडर के ऊपर। ठीक है, तो इस पॉइंट पे हमारी इस जर्नी में हम Step 3 तक आ चुके हैं। हमने प्रोजेक्ट बना लिया है, हमारे मशीन पे काम कर रहा है। अब हमें इसको रेंडर पे डालना है। तो अब मूव करते हैं स्टेप नंबर 4 पे। अब रेंडर का क्या सीन है कि वो बहुत क्लोजली टाइड अप है गिटहब के साथ, तो आपको गिटहब पे पहले अपने प्रोजेक्ट को डालना होगा और वहां से रेंडर उसको उठा करके डिप्लॉय करता है। तो the best thing to do right now would be कि आप गिटहब पे सबसे पहले एक रेपोजिटरी क्रिएट कर लो अपने प्रोजेक्ट के लिए।
So this is my GitHub account. New पे जाना है, फिलहाल मैं रेपोजिटरी का नाम रेंडर डेमो कर दे रहा हूँ और, uh, फिलहाल मैं, uh, यहाँ पे लिख दे रहा हूँ। ये मैं इस तरह का डिस्क्रिप्शन इसलिए लिख रहा हूँ बिकॉज मेरे गिटहब पेज पे बहुत सारे स्टूडेंट्स आते हैं और उनको ऐसा लगता है कि क्या ये काम का है, तो मैंने उनके लिए मैसेज लिख दिया है कि नहीं, this is a temporary repo soon to be deleted. आपके केस में आप एक प्रोजेक्ट का डिस्क्रिप्शन लिख देना कि this is a project, uh, that solves the problem of student placement prediction and it is deployed on Render. इस तरह का आप डिस्क्रिप्शन लिख देना। मैंने फिलहाल ये लिख दिया। रेपोजिटरी हमने क्रिएट कर ली है, हमें बस अब इसको एज रिमोट ऐड करना पड़ेगा। सो आगे का काम यहाँ से होगा, कुछ नहीं करना है। सबसे पहले आपको एक नया टर्मिनल ओपन करना है बिकॉज इस टर्मिनल पे ऑलरेडी हमारा फ्लास्क एप्लीकेशन चल रहा है। तो यहाँ से हमने नया टर्मिनल ओपन किया और इस जगह पे हम लिखेंगे गिट इनिट। इससे क्या होगा कि हमारी एक एम्प्टी गिट रिपोजिटरी, अ, इनिशियलाइज हो जाएगी। और यहाँ पे अब हमें क्या करना है कि हमें हमारे इस प्रोजेक्ट को हमारा गिटहब वाले रेपो से कनेक्ट करना है। उसके लिए हमारा का कमांड होता है गिट रिमोट ऐड, अ, रिमोट का नाम जनरली उसको ओरिजिन बुलाया जाता है, और यहाँ पे हम ये यूआरएल दे देंगे हमारे गिटहब रिपोजिटरी का। तो ये कमांड क्या कर रहा है, मेरे प्रोजेक्ट फोल्डर को कनेक्ट कर दे रहा है मेरे गिटहब वाली रिपोजिटरी से। डन। अब हम यहाँ पे गिट स्टेटस करेंगे टू फाइंड आउट कि क्या-क्या बदला है जब से प्रोजेक्ट शुरू हुआ है। तो यू कैन सी इतनी सारी नई फाइल्स क्रिएट हुई हैं। तो मैं इन सारी नई फाइल्स को स्टेजिंग एरिया में लेके जाऊंगा और कमिट कर दूंगा। Commit hyphen M, I will say initial commit, enter मारा, कमिट हो गया। अब हम इस सारे कोड को पुश कर देंगे। तो हम लिखेंगे गिट पुश ओरिजिन मास्टर। अगर सब सही रहा तो ये सारा का सारा कोड पुश हो जाएगा इस जगह पे। अगर मैं इसको रिफ्रेश करूं तो यू कैन सी सब कुछ पुश हो गया। ठीक है, so our Git repository is ready. अब बस लास्ट स्टेप बचा है और वो लास्ट स्टेप क्या है, डिप्लॉइंग ऑन रेंडर। ठीक है, बहुत आसान है। लेट मी शो यू। आपको सबसे पहले जाना है रेंडर पे और आपको अपना एक अकाउंट बनाना है। आई वुड रिकमेंड आप लॉग इन करते टाइम गिटहब को यूज़ करो ऑथराइज करने के लिए। मैं साइन इन कर रहा हूँ और मैं गिटहब के थ्रू साइन इन कर रहा हूँ। इट्स अ गुड आइडिया, वैसे आप गूगल से भी कर सकते हो। और सिंस मैंने पहले ऑथराइज कर रखा था तो यहाँ पर कुछ एक्स्ट्रा स्टेप्स नहीं हुए, उसने समझ लिया कि ये बंदा पहले से है। और अब मुझे क्या करना है, मुझे इस न्यू पे क्लिक करना है और यहाँ पे मल्टीपल ऑप्शंस आते हैं आपके पास, स्टैटिक वेबसाइट बनानी है, वेब सर्विस बनानी है, अलग अलग ऑप्शंस हैं। हमें वेब सर्विस चाहिए। तो इस जगह पे अब आपको क्या करना है, आपको अपने रेपोजिटरी से कनेक्ट करना है रेंडर को। तो यहाँ पे देखो बोल रहा है गिट प्रोवाइडर क्या है, कनेक्ट गिट प्रोवाइडर। तो अलग अलग ऑप्शंस हैं, गिटहब है, गिटलैब है, बिटबकेट है। हम गिटहब पे जा रहे हैं। अब ये पूछ रहा है कि सारी रेपोजिटरी से कनेक्ट करना चाहते हो आप या फिर कोई स्पेसिफिक रेपोजिटरी से। मैं बोलूँगा कि मुझे एक सेलेक्टेड रेपोजिटरी चाहिए। ये वो सारी रेपोजिटरीज है जो मेरे गिटहब अकाउंट पे हैं, बट मुझे चाहिए है रेंडर डेमो, ये वाली। सब सही है, इंस्टॉल, कनेक्ट हो गया। You can see मुझे बस इसको सेलेक्ट करना है और कनेक्ट पे क्लिक करना है और ये आ गए हम अपने मेन Deployment वाले पेज पे। बस यहीं पर अब मुझे कुछ डिटेल्स, इनफैक्ट मुझे कोई भी डिटेल्स प्रोवाइड करने की ज़रूरत नहीं है, सब कुछ पहले से दिया हुआ है। सोर्स कोड कहाँ से आ रहा है, इस जगह से आ रहा है। इस प्रोजेक्ट का नाम क्या होगा, ये नाम आपको यूनिक रखना पड़ेगा। सो मैं इसको रख रहा हूँ रेंडर डेमो CampusX, ठीक है। लैंग्वेज पाइथन थ्री है, ब्रांच मास्टर है, रीजन उनका खुद का एक रीजन है वो सेलेक्ट हो गया। रूट डायरेक्टरी हमें स्पेसिफाई करने की ज़रूरत नहीं है। ये बहुत इंपॉर्टेंट कमांड है, हमारे गिटहब रेपोजिटरी में requirements dot T X T file होनी चाहिए। रेंडर क्या करेगा, ये कमांड एग्जीक्यूट करके requirements dot T X T में जो भी लाइब्रेरीज का नाम लिखा हुआ है उनको इंस्टॉल कर देगा अपने एनवायरनमेंट में। और उसके बाद ये हमारा सर्वर रन करेगा, बेसिकली हमारा ऐप रन करेगा। एंड दैट्स इट, इतना ही सेटिंग है। आपको बस एक इंस्टेंस टाइप सेलेक्ट करना है। यहाँ पे मल्टीपल ऑप्शन है, बट आपको पता है आप फ्री वाले को सेलेक्ट करोगे। और इतना करने के बाद यहाँ पे इन्वायरमेंट वेरिएबल्स को आप स्किप कर सकते हो। Just click on deploy web service. जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करोगे ये टर्मिनल आपको दिखाई दे रहा है, ये आपके सर्वर का टर्मिनल है। और आप देखोगे कि यहाँ पे धीरे-धीरे चीज़ें होना स्टार्ट हो गई हैं। वो सारे पैकेजेस जो हमने requirements dot T X T में डाले थे वो सब के सब यहाँ इंस्टॉल हो रहे हैं एक एक करके। This might take some time, so let's wait. So yeah guys, you can see आप एक बार लॉग्स को गो थ्रू करोगे तो आपको दिखाई देगा सारे के सारे आपके पैकेजेस इंस्टॉल हो गए हैं, बिल्ड रेडी हो गई है और उसके बाद आपका सर्वर स्टार्ट हो गया है और it says your service is live. अब अगर आपको यूआरएल चाहिए अपनी सर्विस का तो वो आपको यहाँ पे मिलेगा। This is the URL of your service. इस पर अगर आप क्लिक करोगे यू कैन सी ये रहा आपका Flask application running on Render's server. ठीक है, तो एक नए बच्चे का डिटेल देते हैं, बहुत ही नालायक बच्चा, I Q एक है, सी जी पी ए भी एक है, टेंथ में मार्क्स भी एक परसेंट थे।
ट्वेल्थ में मार्क्स भी एक परसेंट थे, कम्युनिकेशन स्किल भी एक है। लेट्स सी इसका Placement होता है कि नहीं। बहुत बढ़िया, इट सेज इस बच्चे का तो Placement हो जाएगा। सो हाँ, हमने बहुत तगड़ा मॉडल बनाया है, बट उससे भी बड़ी बात, हमने अपने मॉडल को डिप्लॉय किया है फ्री में on a service called Render. So going forward, अगर आप मेरा कोई भी प्रोजेक्ट देख रहे हो या फिर किसी का भी कोई भी प्रोजेक्ट देख रहे हो और आपको ये समस्या आ रही है कि आप अपने प्रोजेक्ट को डिप्लॉय नहीं कर पा रहे हो बिकॉज आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है, तो please try out Render, it's a good service. भले ही थोड़ा सा स्लो रहेगा depending on your application, but free में आप अपने पोर्टफोलियो प्रोजेक्ट्स को आराम से होस्ट कर सकते हो। तो या that was the video guys, मैंने आपको कंप्लीट डेमो दे दिया। ये रिपोजिटरी आपको डिटेल में मिल जाएगी, वीडियो के डिस्क्रिप्शन सेक्शन में मिल जाएगी। आप अगर ट्राई आउट करना चाहते हो सेम चीज़ तो आप कर सकते हो। uh, बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आए पसंद डू लाइक, और अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ डू सब्सक्राइब. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।